नमस्कार दोस्तों, आर्सी इस्ट्डी में आपका स्वागत है, आज हम लोग अध्यन करेंगे दर्विमान सरच्छर का नियम, यानि किसी पदार्थ को नो तो नश्ट किया जा सकता है और नो ही उत्पन किया जा सकता है, उसे एक रूप से दूसरे रूप में बदला जा सकता है, उसे दर्विमान सरच्छर का नियम कहते हैं, या इसे ऐसे भी बोल सकते हैं कि रसाइनिक अभिकरिया के पहले अभिकारकों के दर्विमान का योग, रसाइनिक अभिकरिया के फलसरूप बने उत्पादों के दर्विमान के योग बराबर होते हैं, जैसे में इहां पर ज जो है अभिक्रिया के पहले का है और फिर अभिक्रिया के बाद पोटेसियम नाइट्रेट और सिलवर कुलराइड का निर्मार हो रहा है इस दोनों में इन दोनों का जो है दर्मान आपस में बराबर होते हैं